हेलो फ्रेंड्स, मैं जयप्रकाश आप सब लोगों का अपने इस YouTube channel JP hydraulic circuit में स्वागत करता हूं। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं unloading Valve. Unloading Valve क्या होता है, इसका यूज़ हम क्यों करते हैं और इसका सिंबल कैसा दिखता है, ताकि आप इसे सर्किट में जहां भी unloading Valve लगा हो उसे आइडेंटिफाई कर सके और ये समझ सके कि इसका यूज़ हम क्यों कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए, ये है हमारा एक प्रेस मशीन, जिसमें कि हम यहाँ पे एक वर्क पीस रखेंगे अपना, जिसपे कि हमारा ये सिलेंडर नीचे आते हुए प्रेस करेगा और उसमें एक इम्प्रेशन बनेगा और इम्प्रेशन बनने के बाद वो रिटर्न स्ट्रोक में जाएगा, हमारा सिलेंडर ऊपर जाएगा और यहाँ थोड़ी देर के लिए आइडल रहेगा। आइडल क्यों रहेगा? क्योंकि उतनी देर में हमारा जो ऑपरेटर है वो वहाँ से पीस निकालेगा और नया पीस वहाँ रखेगा। तो ये जो आइडल हवर है, क्योंकि हमारी मशीन ट्वेंटी फोर सेवन चल रही है, तो इससे क्या होगा, हमारा आइडल हवर बहुत ज़्यादा निकल के आएगा। और हमारा जो मोटर है, अब यहाँ देखिए, इसे हटाते हैं हम, इसे हटाते हैं, आपको सर्किट में दिखाते हैं। देखिए, ये हमारा मोटर है, ये हमारा पंप। अब क्या हो रहा है कि हमारा रिट्रैक्शन स्ट्रोक में जब हमारा सिलेंडर आइडल है, उस वक्त भी हमारा ये जो पंप है ये कंटिन्यू लोड में चल रहा है। लोड में क्यों चल रहा है? क्योंकि ये प्रेशर रिलीफ Valve के थ्रू हमारा अनलोड कर रहा है ऑयल को, ऑयल को अनलोड कर रहा है। अब अनलोड क्यों कर रहा है? क्योंकि हमारा सपोज करिए हमने unloading Valve नहीं लगाया, तो क्या होगा, कंटिन्यू ये प्रेशर रिलीफ Valve के थ्रू ऑयल अनलोड करते रहेगा, करते रहेगा, करते रहेगा। तो इससे हमारे आइडल हवर में भी ये ऑयल हमारा अनलोड होने की वजह से ये हमारा वेस्ट, वेस्ट है पूरा, क्योंकि पंप हमारा ज़्यादा पावर कंज्यूम करेगा। आइडल हवर में हम क्या कर सकते हैं, उसे लो प्रेशर में अनलोड करा सकते हैं, जिससे हमारा मशीन पे लोड कम आएगा, ऑयल ओवरहीट नहीं होगा। क्योंकि हमारा कंटिन्यू अगर प्रेशर से ऑयल अनलोड होते रहेगा तो हमारा ऑयल ओवरहीट होगा। ओवरहीट होने से वेयर एंड टीयर होगा होसेस में, हमारे सील कटेंगे, ओरिंग कटेंगे, काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स आएंगी। तो इसलिए, और हमारा पावर कंजम्पशन, कंजम्पशन बहुत ज़्यादा होगा। तो इसको ओवरकम करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे pressure unloading Valve लगाते हैं। ठीक है, ये हमारा पंचिंग प्रेस मशीन का हमने सर्किट डिजाइन किया है। अब यहाँ देखिए क्या है, ये सब कंपोनेंट के बारे में आप जानते ही हैं। अब pressure unloading Valve का आपने यूज़ तो समझ लिया कि ये अनलोड करेगा। कब अनलोड करेगा? जब हमें प्रेशर की रिक्वायरमेंट नहीं है, हमें कम प्रेशर की रिक्वायरमेंट है, तब हमारा ये pressure unloading Valve काम करेगा। अब इसका सिंबल कैसा है, ये देखिए, ये हमारा पायलट लाइन unloading Valve. देखिए, जिससे हमने अनलोड करना है वहाँ हम इसको अटैच कर देंगे, वहाँ से हम पायलट लाइन ले लेंगे। ये देखिए, हमारा पायलट लाइन हमने यहाँ से लिया है क्योंकि हमें रिटर्न स्ट्रोक में चाहिए। जब हमारा ऊपर जाएगा तब हमें लो प्रेशर में अनलोड करना है, ताकि हमारा ऑयल ओवरहीट ना हो और पावर कंजम्पशन कम हो।
अब देखिए हम इसको आपको रन करके दिखाते हैं। पहले इसका यहाँ चलिए आप इसको सिंबल को समझ लीजिए पहले। ये देखिए ये है डिसकंटिन्यू है, कंटिन्यू नहीं है, वरना हम पंप चालू करते ही क्या होगा कि ये यहाँ से अनलोड होने लगेगा। हमने इसे पाँच बार पे सेट किया है और इसे एटी बार पे, प्रेशर रिलीफ Valve को एटी बार पे, और ये हमारा unloading Valve पाँच बार पे है, क्योंकि हमें रिट्रैक्शन के टाइम में प्रेशर की उतनी आवश्यकता नहीं है। अब ये देखिए हमारा वेरिएबल स्प्रिंग, हम इसे एडजस्ट भी कर सकते हैं। पाँच है तो हमें चाहिए, अगर हमने बड़ा हैवी पीस लगा दिया है उतने में अगर नहीं उठ रहा है तो हम लोग इसको एडजस्ट भी कर सकते हैं, इसलिए हमने वेरिएबल unloading Valve लिया है। अब ये देखिए ये है फुट पैडल ऑपरेटेड, फुट से हमारे पैर से ऑपरेट करेगा ऑपरेटर। ये हमारा सिलेंडर जो हमारा पंचिंग प्रेस में जो सिलेंडर लगा हुआ है वो है ये। अभी देखिए आपको इसे रन करके दिखाते हैं। तो देखिए अभी हम हमारा जो लोड है यहाँ से पाँच बार से अनलोड हो रहा है। हमारा ये प्रेशर रिलीफ Valve जो कि हमने एटी बार पे सेट किया है, यहाँ से अनलोड नहीं हो रहा है। ये कहाँ से हो रहा है? यहाँ से हो रहा है। क्यों हो रहा है? क्योंकि देखिए ये हमारा सिलेंडर अभी आइडल स्ट्रोक में है। अब आइडल स्ट्रोक में होने से क्या है कि ये अभी हमारे प्रेशर की कोई ज़रूरत नहीं है। हमें प्रेशर की ज़रूरत कब पड़ेगी? जब हमारा सिलेंडर नीचे आएगा और एक किसी वर्क पीस पे इम्प्रेशन बनाएगा तब। तो अभी देखिए हमारा unloading Valve काम कर रहा है और हमारा मोटर पे अभी कोई लोड नहीं आएगा, हमारा पंप भी एकदम फ्री रोटेट कर, करेगा और, और हमारा ऑयल भी ओवरहीट नहीं होगा। अब देखिए हम इसे सिलेंडर को नीचे लाते हैं। अब देखिए हमारा सिलेंडर नीचे आया। अब देखिए हमारा प्रेशर रिलीफ Valve के थ्रू अनलोड होने लगा। अब यहाँ से क्यों हो रहा है? क्योंकि हमारा ये देखिए unloading Valve क्या है, unloading Valve का हमने ये नीचे साइड से दिया है। ये देखिए अभी आपको अनलोड करते दिखाते हैं। ये प्रेशर कहाँ से ले रहा है? यहाँ से ले रहा है, इसके नीचे वाले एंड से। इससे क्या हो रहा है कि जैसे ही इसके नीचे वाले एंड में वो जाकर ऊपर के साइड में जैसे ही वो स्टेडी पोजीशन में आएगा, नीचे प्रेशर बढ़ेगा, इस एरिया में प्रेशर बढ़ेगा, और जैसे ये फाइव बार होगा प्रेशर, वैसे ही इसको डिसकंटिन्यू कर देगा। चलिए आपको एक बार और रन करके दिखाते हैं। ये देखिए अभी हमारा प्रेशर रिलीफ Valve एक्टिवेट होगा। देखिए ये देखिए एक्टिवेट हो गया, कंटिन्यू हो गया, टैंक में जाने लगा। और देखिए हमारा जैसी ऊपर जाएगा, अभी प्रेशर नहीं है। अब देखिए फाइव बार जैसी हुआ ये सीधा टैंक में अनलोड होने लगा। तो इसलिए हम unloading Valve का यूज़ करते हैं। चलिए धन्यवाद, उम्मीद है आपको इससे कुछ सीखने मिला होगा। इसे अपने दोस्तों में शेयर करिए ताकि वो भी कुछ सीख सकें। चलिए धन्यवाद।